Acting छोडने की बात कर सुर्ख्यों में चायी टेलि विजन की ये टॉप एक्ट्रेस अब बड़े परदे पर करने जा रही है डेबियो टेलिविजन की टॉप एक्ट्रेस की गिंती में शुमार टीवी एक्ट्रेस दीपिका सिंग पिछले दिनों मीडिया में दिये अपने एक बयान को लेकर सुर्खियों में चाही थी एक्टरिस ने मीडिया से बाचीत में यह कह डाला था कि वह अपनी खराब तबियत के चलते एक्टिंग छोड़ रही है अब वह कभी टीवी सीरियल में काम नहीं करेंगी क्योंकि टीवी सीरियल के हर दिन के लंबे सेडियोल और उनके लाइफ इस्टाइल के चलते उनकी तबियत काफी बिगड़ रही है जिसके चलते उन्होंने डेसाइड किया है कि अब वह डेली शोप में काम नहीं करेंगी कौम से हुई एक्सक्लूसिव बातचीत में अपने बॉलिवोड डेबियो और करियर को लेकर खुल कर बातचीत में बताया कि उनकी यह फिल्म कितने माइने रखती है और वे फिल्म को लेकर कितनी नर्वस है दिपका कहती है वैसे तो मैं पिछले 10 साल से लगातार टीवी में बतोर एक्टर काम कर रही हूँ लेकिन मुझे कुछ हफते पहले ही पता चला कि जब फिल्म में आप पहली बार बड़े परदे पर नजर आते हैं तो उसे बॉलिवोड में डेबियो करना कहा जाता है तो बिल्कुल मैं अपने डेबियो को लेकर थोड़ी नर्वस थी ल फिल्म फुल ओन कोमेडी है और फिल्म में मेरा करेक्टर एक ऐसी लड़की का है जो अपनी शर्तों पर जीना पसंद करती है फिल्म का डारेक्शन आपके डारेक्टर पती रोहित राज ने किया है तो उनके साथ सेट पर काम करना कितना कमफोटेवल फील करता है इस सवाल पर दीपका कहती है कि आप तो जानते ही हैं मैंने उनके साथ छोटे परदे के नमबर वन शो दिया और बाती हम में काम किया है असल में वह मेरा बैस्ट निकलवाना जानते हैं उनके साथ मेरी एक्टिंग और उभर कराती है क्योंकि फिर चीटिंग करने की कोई गुंजायस नहीं रहती दीपका अपनी बात को बढ़ाते हुए हसते हुए कहती हैं सच बताओं तो रोहे डारेक्टर थे तो मैं सेट पर बहुत कम बात करती थी